गांव_और_शहर_की_बहू_की_दिवाली_सफाई। एक ही मंडप में दो दूल्हा दुल्हन के फेरे हो रहे होते हैं। अंजना देवी खुशी के दिल से अपने दोनों बेटों ऋषभ, शुभम और दोनों बहुओं पूजा और ढोलकी पर फूल बरसा रही होती हैं। सुरेंद्र जी, आखिरकार आज मेरे दिल की मुराद पूरी कर दी। मेरे घर में दो दो बहुएं एक साथ आएंगी, अब तो मेरे घर आंगन में सुबह शाम रौनक लगी रहेगी।
आज तो तुम्हारा दिल खुशी के मारे बाग बाग हुआ जा रहा है भाग्यवान। अब रोटियां जो नहीं बेलनी पड़ेंगी, हाँ, बहुओं के राज में तो पक्की पकाई रोटियां परोस कर मिलेंगी। और तो और होली दिवाली की सफाई भी बहुरानियों के जिम्मे चली जाएगी।
एक तरफ जहां सास ससुर ये सोचकर खुश हो रहे थे, तो वहीं शहरी मॉडर्न बहू पूजा के दिमाग में अलग ही खिचड़ी पक रही थी। जितने ख्याली पुलाव पकाने हैं पका लो मम्मी जी, पापा जी, लेकिन मैं तो एक तिनका भी टस से मस नहीं करने वाली हूँ। घर के कामों के लिए गांव वाली जेठानी है ना। वेल प्यारे दर्शकों, अब तक तो आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि पूजा एक नंबर की कामचोर मिजाज वाली है, जिसे महंगे महंगे कपड़े, गहने और मेकअप करने का शौक है, लेकिन घर के काम काज से उसका छत्तीस का आंकड़ा है। तो वहीं गांव वाली बहू ढोलकी बहुत ही कामकाजी, संस्कारी, सुशील, सर्वगुण संपन्न है। कुछ देर में बारात दोनों बहू को लेकर लौटती है, जहां सास अंजना गांव वाली और शहर वाली बहू का एक साथ में गृह प्रवेश करवाती हैं। आ जाओ आ जाओ मेरे घर की लक्ष्मी, तुम दोनों का खूब स्वागत है। ढोलकी बहू, पूजा बहू, दोनों दायां पैर लगाकर कलश गिराकर अंदर आ जाओ। जहां गांव वाली बहू धीरे से गृह प्रवेश करके अंदर आती है, तो वहीं शहरी मॉडर्न बहू खुद पर इतराते हुए कलश को लात मारकर एंट्री मारती है। तभी हल्दी की थाली लिए नंद अंजलि आती है। पूजा भाभी, ढोलकी भाभी, आप दोनों अपने हाथों के हल्दी वाले छाप दरवाजे पर लगा दीजिए। तभी मुंह बनाते हुए पूजा बोलती है, नो वेज ननद जी, मैंने स्पेशली अपनी शादी के लिए इतना महंगा मैनिक्योर करवाया है, मेरे सुंदर सुंदर गोरे गोरे हाथ खराब हो जाएंगे। ई लो, शुरू हुई गवाह शहरी देवरानी जी का शहरी बकैती। अरे देवरानी जी, आप तो ऐसे डर रही हैं जैसे गंगा जी में डुबकी लगाना है। अरे इतनी सी तो हल्दी है, दोनों हथेलियों को डुबकी ही लगवाना और हल्दी से कोई एलर्जी नहीं होती। चार दिन हल्दी बेसन लगा कर देखो, चेहरे पर ढाई किलो मेकअप की लिपाई पुताई नहीं करनी पड़ेगी। गांव वाली बहू की इस बात पर ससुराल के सभी सदस्य जोर जोर से हंसने लगते हैं, जबकि शहरी माहौल की पूजा गुस्से से लाल पीली होकर बोलती है, Oh, you just shut up, देसी जाहिल गंवार जेठानी जी। मैंने स्पेशली ब्यूटी पार्लर से एचडी ब्राइडल मेकअप कराया था। एक बार तुम अपनी शक्ल शीशे में जाकर देख लो, एकदम ओल्ड फैशन जमाने की दुल्हन लग रही हो। ये कुमकुम वाली बिंदी, लाल लिपस्टिक एंड ऑल। ऋषभ, हमारा बेडरूम कहाँ है?
आगे से लेफ्ट जाकर राइट में चलो। आ, मैं ले चलता हूँ।
बॉडम कहीं की। हाँ।
अरे मोरी दैया, सासू माँ देखा अपने देवरानी जी को, एकदम हाई वोल्टेज में आ गई हैं। ये शहर वाले होते ही ऐसे हैं, बात बात में गर्मा गर्म हो जाते हैं। जाने दे बहू, तेरी देवरानी शहर की है ना, इसलिए थोड़ी चिड़चिड़ी गुस्सैल मिजाज वाली है। तू घर की बड़ी बहू है, इसलिए एक कान से सुनकर दूसरे कान से उसकी बात निकाल देना।
अच्छा बहू, शुभम, तुम दोनों जाकर भी आराम करो।
पूरा परिवार शादी की थकान के चलते अपने अपने कमरे में जाकर आराम करने लगता है। अगले दिन गांव वाली बहू सुबह सुबह उठकर पूरे घर आंगन को साफ सुथरा पूजा पाठ करती है, तुलसी में जल देती है, तो वहीं शहरी बहू लेट तक घोड़े बेचकर सो रही होती है। गुड मॉर्निंग पूजा। हम्म, क्या मस्त नींद आई थी। अभी तो आठ बजे हैं, थोड़ी देर और सो लेती हूँ, तब तक मेरी गंवार जेठानी नाश्ता रेडी कर लेगी और मैं दबा कर खाऊंगी। शाबाश पूजा, क्या दिमाग के घोड़े दौड़ाए हैं तूने। पूजा बहुत ही चंट स्वभाव की थी, जो जब भी कोई काम करने की बारी आती तो बहाने से टाल देती थी। देखते ही देखते अब दिवाली के शुभ घड़ी आने वाली होती है। आसपास का वातावरण बहुत ही खुशहाल हो जाता है। अब दोनों गांव वाली और शहर वाली बहू की दिवाली की सफाई का वक्त आता है। गांव वाली बहू, शहर वाली बहू, जरा दोनों यहाँ तो आना। उफ, इस ओल्ड लेडी को भी ना चैन नहीं है, जब देखो पूजा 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 करती रहती है। अजी सासू माँ, बुलाया आपने? बहुओं, जैसा कि तुम दोनों जानती हो, दिवाली का पावन त्योहार आने वाला है, इसलिए दोनों मिलजुल कर साफ सफाई शुरू कर दो। दिवाली की सफाई की बात सुनकर शहरी बहू के तोते उड़ जाते हैं। ओ एम जी, दिवाली की सफाई करनी है, तेरी तो वाट लग जाएगी पूजा, कुछ सोचना पड़ेगा। पूजा बहू, तुम दोनों घर में ब्याह कर एक साथ आई थी, लेकिन जब से तुम्हारी शादी हुई है तुमने एक तिनका भी टस से मस नहीं किया। सारा काम तुम्हारी गांव वाली जेठानी ढोलकी के जिम्मे में है, लेकिन दिवाली की सफाई तुम दोनों को करनी है और इस बार मैं तुम्हारी किसी किस्म की काम चोरी को बर्दाश्त नहीं करने वाली। जी बिल्कुल मम्मी जी, मैं ऐसी सफाई करूंगी, ऐसी सफाई करूंगी, ऐसी सफाई करूंगी कि पूरा घर दूध के जैसे चमक जाएगा। वो तो दिवाली की सफाई देखने के बाद पता चलेगा भाभी, लेकिन मेकअप करने के साथ आप मस्का भी अच्छा लगा लेती हैं। पता नहीं गांव वाली जेठानी ने ऐसा क्या किया है, सब उसकी साइड लेते हैं। कुछ ही देर में गांव वाली शहर वाली बहू दिवाली की साफ सफाई शुरू करती है। गांव वाली बहू एक एक चीज साफ करती है, जबकि शहर वाली बहू जाला उतारने की डंडी से जाला उतारने लगती है। तभी बहुत सारा जाला उसके सर पर आकर गिरता है। तो वहीं गांव वाली बहू मजाक उड़ाते हुए कहती है, <laughs> अरे ओ मॉडर्न देवरानी जी, जरा एक बार खुद का शीशे में देखिए, आपके सर पर चिड़िया का घोंसला कहाँ से बन गया है? <laughs> ही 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 ही। हो गया हो, अब आकर अपने दांत फाड़ लिए हो तो माइंड योर ओन बिजनेस, झल्ली कहीं की।
ठीक है, भलाई का तो जमाना ही नहीं भैया। चल ढोलकी, जल्दी जल्दी फटका मारते हैं, अभी आंगन को गोबर से भी लीपना है। थोड़ी सी सफाई करते ही शहरी बहू थकने का नाटक चालू करते हुए कहती है, हे भगवान, ये दिवाली की सफाई करते करते मेरी तो दो सौ छह हड्डियां ना टूट जाए, अब मैं और नहीं करने वाली सफाई। शहरी बहू अपने सर पर पट्टी बांधकर कमरे में चली जाती है। इधर गांव वाली बहू बिना रुके थक कर चूर हालत में भी दिवाली की सफाई अकेले पूरी करती है। अब पूरे घर आंगन को गोबर से लीप कर शुद्ध करती है, प्रसाद बनाने के सारे बर्तन मिट्टी से धोती है और मंदिर की साफ सफाई भी अकेले करती है। हे राम, आखिर दिवाली की सफाई निपट गई, अब चैन आएगा। तभी दिवाली की शॉपिंग के लिए जा रही पूजा आंगन में गोबर की लिपाई नहीं देखती और, और उस पर फिसल कर बुरी तरह से धड़ाम से गिरती है। आउच उई माँ, आह, ओहो। तभी गांव वाली बहू माथा पीट कर कहती है, गई भैंसिया पानी में, अरे देवरानी की हड्डी पसली बच्ची की टूटी, अरे आपकी आंखें हैं कि बटन, कितनी मेहनत से हमने आंगन में गोबर से लीपा था, आपने सब गुड़ गोबर कर दिया। इस तरह पूजा करते हुए ढोलकी को बहुत बुरी भली बातें सुनाने लगती है। दो कौड़ी की जाहिल गंवार कहीं की, तुम्हारे अकल में क्या भूसा भरा है? आज के मॉडर्न जमाने में गोबर से दिवाली के दिन घर कौन लीपता है? ये तुम्हारा गांव नहीं है, शहर है, शहर। यहाँ दिवाली की सफाई ऐसे नहीं होती, अब हटो यहाँ से। इस बार ना चाहते हुए भी ढोलकी की आंखों से आंसू बहने लगते हैं और वह चाह कर भी अपने दुख दर्द को मुस्कुराहट के पीछे छिपा नहीं पाती। तब सास शहरी बहू की क्लास लगाती है। बस शहरी बहू बस, अरे किसी को इतना भी अपमानित मत करो। तुम शहर से हो, मॉडर्न हो, पढ़ी लिखी हो, अच्छी बात है, लेकिन तुम्हें कोई हक नहीं बनता कि किसी को उसकी वेशभूषा, पहनावे, बोलचाल से इस तरह की बातें सुनाई जाएं। और पहली बात तो ये कि ढोलकी तुम्हारी जेठानी है और इस घर की बड़ी बहू है। वो बेचारी अकेले दिवाली की सफाई कर रही थी और तुम बहाना मारकर अपने कमरे में चली गई, फिर भी उसने कोई गिला शिकवा नहीं किया। और अभी भी गलती तुम्हारी है, तुम देखकर नहीं चल रही थी। ये तो वही कहावत हो गई ना, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। उसके बावजूद भी तुम उसे सुना रही हो। तो हुई ना तुम भी तो पढ़ी लिखी गंवार। जाने दीजिए माँ जी, हमको देवरानी जी की बातों का बुरा नहीं लगा, हम हैं ही जाहिल गंवार इसी लायक। ढोलकी की बातों में दर्द झलकता देखकर पूजा को अपनी गलती का पछतावा होता है और वो उसे अंत में माफी मांगती है। जेठानी जी मुझे माफ कर दीजिए प्लीज, गलती मेरी ही थी, मैं हमेशा आपका फायदा उठाती रही, आप फिर भी मेरा हर काम कर देती हैं। दिवाली की सफाई में भी मैंने कामों से जी चुराया, लेकिन अब हम लोग दिवाली की हर पूजा पाठ, पकवान बनाना सब कुछ एक साथ मिलजुल कर करेंगे। ये सुनकर ढोलकी को बेहद खुशी होती है। अंत में दोनों गांव वाली और शहर वाली बहू एक साथ मिलकर दिवाली के पकवान बनाती हैं और सारी साज सजावट करती हैं और खुशी खुशी दिवाली का त्योहार मनाती हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी शहरी और गांव की बहू की दिवाली की सफाई? क्या आपके भी घर में इसी तरह साफ सफाई के पीछे तू तू मैं मैं होती है? तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हैप्पी दिवाली।